अगर Google Docs पे आपने जाना है, आप बिगिनर है, गूगल ड्राइव आपने अभी तक यूज नहीं किया है, तो आप जब आप अपना गूगल क्रोम ओपन करेंगे या कोई भी ब्राउज़र आप चला रहे हैं जिसमें आपने जीमेल एक्सेस है, जीमेल के थ्रू आप इसको ओपन कर सकते हैं। यहाँ इस इन डॉट्स पे जाना है और फिर आपके पास ऑप्शन आएगा यहाँ पे गूगल ड्राइव का। इस गूगल ड्राइव पे क्लिक करना है। गूगल ड्राइव पे क्लिक करना, क्योंकि आप नए हैं और आपको आइडिया लेना है, Basic idea लेना है, तो आप Google Docs पे जाएं और फ्रॉम अ टेम्पलेट करें। फ्रॉम अ टेम्पलेट का बेनिफिट ये है कि टेम्पलेट्स बने बनाए हैं, आपको जो कुछ भी बनाना है, आपको डॉक्यूमेंट राइटिंग एडिटिंग में अगर आपकी एक्सपर्टीज नहीं है और आपको सिर्फ आइडिया लेना है कि बनता कैसे है और आप कैसे उसको यूज कर सकते हैं, चाहे प्रिंट के लिए या किसी भी तरह के पर्पस के लिए। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए रिज्यूमेज आपको जैसे मैक्सिमम स्टूडेंट्स को चाहिए होते हैं और उनको रिज्यूमे का आइडिया नहीं होता है कि ये रिज्यूम कैसे बनाना है, हम अपना रिज्यूम कैसे प्रोफेशनल बनाएं। सो ये कुछ एक Templates है जिनका आप यूज कर सकते हैं as a as a example और एज अ डमी कंटेंट। कैसे इसको यूज करेंगे, देखिए एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं। ये रिज्यूमे पे हमने क्लिक किया, रिज्यूम पे क्लिक करते ही हमारे पास ऊपर फाइल का नेम बन गया इसका रिज्यूम, और ये ऑटोमेटिकली हमारे ड्राइव में ही है। ये आ गया आपके यहाँ पर जो रिज्यूमे का एक फॉर्मेट है। और इसी तरह से अब क्या करना है आपने, ये पहले से हर एक फील्ड बनी है, आपने ज्यादा ना चेंजेस करते हुए जैसे आपने ये सिलेक्ट किया है, ये हमने क्लिक करेंगे इस पे तो इस तरह से कर्सर यहाँ पे आएगा। आप इसको बैक करें, जहां लिखा है your name वहां आप अपना नाम डालें, ठीक है। उसके बाद आप अपना एड्रेस डालें, फोन नंबर डालेंगे, ईमेल, और इसी तरह से आप चीजें चेंज करेंगे। यहाँ पर भी आप नाम ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखने के लिए, या इसको थोड़ा सा, वो तो टेम्पलेट का डिजाइन है, आपको किस तरह का टेम्पलेट का डिजाइन पसंद है वो आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद आप ये चीज यहाँ से रिप्लेस करेंगे, जो भी आपका स्किल लेवल है उसको आप शेयर करें, जो भी आपका, जो भी डेजिग्नेशन आप चाहते हैं या जो भी आपका करंट अभी प्रोफाइल है वो आप ऐड कर सकते हैं। एक्सपीरियंसेस आपके जो जो है, एजुकेशन आपका, यहाँ पर चीजें एडिट करनी है और ये आप सिंपली यहाँ पर ऐड कर सकते हैं जो भी जो भी आपका एक्सपीरियंस का और एजुकेशन का ड्यूरेशन है या जिस भी दौरान आपने वो चीजें सीखी है, अवार्ड्स वगैरह, वो सारी चीजें ये। तो एक बेसिक आपके पास देखिए आइडिया आ गया कि किस तरह से ये चीजें होती है। और जब आपने इसको यूज करना होगा, जब फाइनल हो जाएगा तो फाइल पे जाके आप इसको प्रिंट कर सकते हैं या आप इसको सेव कर सकते हैं या इसको आप शेयर कर सकते हैं। Share with other published web. तो शेयर विद अदर जैसे किसी कंपनी ने आपका रिज्यूम मांगा है तो जैसे आपने रिज्यूम बनाया, शेयर विद अदर्स पे क्लिक करेंगे और शेयर विद अदर पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आएगी, तो जो भी कंपनी है उनका आपने यहाँ पे ईमेल आईडी डालना है और इनमें एक्सेस देना है। ये जनरल एक्सेस रिस्ट्रिक्टेड है और ये व्यू का आपने इसमें देना है। जैसे मान लीजिए हम इसमें कोई भी ऐड करते हैं, ये हमने ऐड किया और इसमें हम मैसेज नोटिफाई कर सकते हैं और यहाँ से हमने इसको फीचर देना है व्यूअर, ठीक है। अगर आपने रिज्यूमे शेयर करना है, वो डिपेंड करता है कि आपने उसको एडिट की, यानी कि बोलने का मतलब है कि जब आप ये डॉक्यूमेंट शेयर करेंगे तो उनको जो ईमेल आईडी, जिसकी भी ईमेल आईडी है, उनके पास ये परमिशन होगी कि वो आपके डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं या किसी चीज़ पे कमेंट कर सकते हैं। तो आप कमेंटेटर और व्यूअर रखें जब आप इसको अननोन लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं या जब आप चाहते हैं कि खाली पढ़ सके और वो कोई डिलीट ना कर सके या चेंजेस ना कर सके, तो आप व्यूअर या कमेंटेटर दोनों रख सकते हैं। कमेंटेटर का ये है कि वो किसी एक चीज पे कमेंट कर सकते हैं, जैसे आपका कोई स्किल है उसको सिलेक्ट करके उस पर वो कमेंट कर सकते हैं कि आप हाँ जी इसके बारे में थोड़ा डिटेल में बताइए, और इस तरह से आप मैसेज करके अपना जो रिज्यूमे है सेंड कर सकते हैं Google Docs में बना के। सो ये हो गया पहली चीज। सो अब बात करते हैं नेक्स्ट पे, फिर दोबारा जाते हैं और ये देखिए इधर वो फाइल आ गया। आपने इसको मैनुअली भी डाउनलोड करना है तो राइट क्लिक करना, राइट क्लिक करके यहाँ पर आपके पास आ रहा है डाउनलोड, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे डाउनलोड, तो ये जो डॉक्यूमेंट है आपका डाउनलोड हो गया। अब आप चाहे तो इसको आप वर्ड में भी यूज कर सकते हैं, जैसे देखिए इसमें वर्ड का आइकन आ गया, तो मैं अगर डबल क्लिक करूंगा तो ये एम एस वर्ड में भी आप इसको ओपन कर सकते हैं। सो ये बेनिफिट है Google Docs की, आपके पास बना बनाया एक डम्मी कंटेंट आ गया, खासकर जब आपको आइडिया नहीं है कि चीजें कैसे करनी है।